हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और हम आज पढ़ रहे थे Olympiad IGKO class 3 का, लेकिन आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 2, ठीक है ना। तो ये इंटरनेशनल जनरल नॉलेज ओलंपियाड के क्वेश्चन हैं। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने जो पहला चैप्टर है वो मैंने अपलोड कर दिया है, आज हम पढ़ेंगे सेकेंड चैप्टर। तो सेकेंड चैप्टर हमारा क्या है, प्लांट और एनिमल्स के बारे में। तो यहाँ पे जो आपको क्विजेस मिलेंगी वो प्लांट्स और एनिमल्स से रिलेटेड होंगी। अब यहाँ पे जो टेस्ट स्किल है इसमें क्या क्या है, प्लांट एंड their features, ठीक है, यानी कि प्लांट और उनके बारे में जो भी चीज़ें हम पढ़ते हैं, एनिमल्स एंड their features उनके बारे में, साथ ही साथ इंडेंजर्ड एंड एक्सटिंक्ट क्रिएचर, इसका मतलब ये है कि कौन से जो जानवर हैं, कौन से जो प्राणी हैं, कौन से पेड़ हैं जो इंडेंजर्ड हैं यानी खतरे के निशान पे हैं, और कौन से एक्सटिंक्ट यानी कि अब इस धरती से गायब हो गए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आइए इसको मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ। तो हमारा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, which of the following birds can not fly. इसका मतलब ये है, इसमें कौन सा ऐसा बर्ड है जो आपका फ्लाई नहीं कर सकता, मतलब कि उड़ नहीं सकता। क्या कैनरी, पीकॉक, पिजन या ऑस्ट्रिच। तो ये आंसर है आपका कौन सा, option number D, ostrich. Ostrich को हम हिंदी में कहते हैं शुतुरमुर्ग। ये ज़्यादातर रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है, ठीक है। ये उड़ इसलिए नहीं पाता है क्योंकि जो इसकी विंग्स होती हैं ये बहुत ही कमज़ोर होती हैं और साथ ही साथ इनके जो बॉडी होता है बहुत ही भारी होता है, इस वजह से उड़ नहीं सकते। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रिच, ठीक है ना। और इसका अंडा इतना बड़ा होता है कि एक ही अंडे में लगभग 10 से 12 लोग ऑमलेट खा सकते हैं। और सबसे बड़ी जो सेल होती है, ठीक है ना, देखिए बॉडी की, हमारी जो बॉडी है तो जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं उनकी सबसे फंक्शनल यूनिट क्या होती है, सेल होती है। तो सबसे बड़ा जो सेल होता है वो शुतुरमुर्ग के अंडे का ही होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए अब आते हैं सेकेंड नंबर पे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रिच। सेकेंड नंबर है, it is round and pink और white in colour, it looks very pretty when worn as jewellery, oyster make it out of grain of sand, which of the following it is. देखिए क्वेश्चन ये आपसे पूछ रहा है कि ये पिंक वाइट कलर का होता है, राउंड होता है, गोल होता है, साथ ही साथ जब इसको ज्वेलरी के साथ पहना जाता है तो बहुत ही खूबसूरत लगता है, ठीक है ना। और इसको कौन बनाता है, ओयस्टर नाम का एक जानवर, ठीक है ना। तो पर्ल ओयस्टर, देखिए इसका नाम है पर्ल ओयस्टर। तो पर्ल ओयस्टर एक जानवर है जो समुद्र में रहता है, तो उसके पेट से निकाला जाता है आपका क्या, पर्ल, यानी कि जो मोती आप पहनते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा पर्ल, ठीक है ना। तो इसका नाम है पर्ल ओयस्टर, ठीक है ना। चलिए अब आगे आते हैं 3 नंबर पे।
How many brains does an octopus have? देखिए ऑक्टोपस के पास कितने ब्रेन होते हैं, नाइन, एट, टू या फोर? तो इसका आंसर है नाइन। देखिए ऑक्टोपस के पास ना नाइन ब्रेन होते हैं, इसके पास आठ पैर होते हैं, ठीक है ना। तो ये आ, ये जो इसके ब्रेन होते हैं ये क्या करते हैं, जो इसके पैर होते हैं, जो इसके हाथ होते हैं ऑक्टोपस के, उनको क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं, ठीक है। तो ऑक्टोपस के पास मेनली नाइन ब्रेन होते हैं, ठीक है ना। चलिए अब देखिए ऑक्टोपस से एक चीज़ और बताता हूँ, ऑक्टोपस का जो ब्लड होता है, ब्लड होता है ये ब्लू कलर का होता है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, केबीसी में भी पूछा गया है। तो ऑक्टोपस का जो ब्लड होता है वो ब्लू कलर का होता है। साथ ही साथ एक ब्लड के बारे में और बताता हूँ, कॉकरोच जो होता है उसका ब्लड आपका वाइट कलर का होता है, और जो ह्यूमंस होते हैं उनका ब्लड कैसा होता है आपका, रेड कलर का होता है। चलिए इतनी चीज़ें हमने पढ़ ली। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर हमारा है, mangroves are collection of medium size tree and shrub that have tube like aerial roots for breathing is called. देखिए क्वेश्चन क्या है, मैंग्रोव्स। पहले तो आप ये जानिए मैंग्रोव्स प्लांट होते कहाँ पे है। देखिए जैसे नदी यहाँ से बहती हुई, ठीक है ना, नदी यहाँ से बह रही और यहाँ पे आपका क्या है, सी यानी कि समुद्र है। तो समुद्र की जगह पे यहाँ पे तो पूरी की पूरी ज़मीन है, ठीक है ना, लैंड है, लेकिन यहाँ पे पूरा मैशी एरिया होता है, यानी कि अलग तरीके के प्लांट हो यहाँ पे होते हैं, ठीक है ना, यानी कि बहुत ही दलदल होता है यहाँ पे। तो ऐसी जगहों पे कौन से प्लांट होते हैं आपके, मैंग्रोव प्लांट, जिन्हें हम डेल्टा कहते हैं, ठीक है ना। डेल्टा वाले क्षेत्रों में क्या होते हैं आपके, मैंग्रोव प्लांट होते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि मैंग्रोव्स की खास बात क्या है। देखिए इनके जो प्लांट होते हैं ना, ये ज़मीन, इनकी जो रूट्स होती हैं, ठीक है ना, मैंग्रोव प्लांट की जो रूट्स होती हैं, हम मेनली ये जानते हैं कि जो रूट्स होते हैं वो ज़मीन के अंदर होते हैं, लेकिन जो मैंग्रोव प्लांट होते हैं इनकी रूट्स अंदर तो होती हैं, साथ ही साथ ज़मीन के बाहर भी ऐसे निकली होती है। देखिए यहाँ पे आपको दिख रही हैं। तो ये ऐसा किस लिए होता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो इनकी रूट्स होती हैं ये क्या करती हैं, ये आपकी आ, सांस लेने के लिए बाहर आती हैं, ठीक है ना, ये ब्रीदिंग करती हैं। तो ऐसी ब्रीदिंग रूट्स को हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं न्यूमेटोफोर्स। क्या कहते हैं, न्यूमेटोफोर्स, ठीक है ना। और ये आपके दलदली इलाकों में पाई जाती हैं, यानी कि जहाँ पे डेल्टा होगा वहाँ पे पाई जाएंगे। दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है, सुंदरबन का डेल्टा, जो कहाँ पे है, हमारे इंडिया में, ठीक है। उसके बाद दूसरा है आपका जो सेकंड नंबर पे है, देखिए उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, वो उड़ीसा में है। आ, वो सेकंड मैंग्रोव्स का आपका वो है दुनिया में सबसे, ठीक है ना। पहले नंबर पे आपका क्या है, सबसे बड़ा सुंदरबन का डेल्टा, और दूसरे पे है भीतरकनिका, ठीक है ना, भीतरकनिका, ठीक है, भीतरकनिका नेशनल पार्क, वहाँ पे भी मैंग्रोव्स के प्लांट आपके पाए जाते हैं। तो चलिए ये हमने पढ़ लिया चार क्वेश्चन, आगे आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा five number, grasses are flowering plant that have stem, they are found all over the world, which is not type of a grass. तो क्वेश्चन ये यहाँ पे पूछा गया है कि इसमें कौन सा ग्रास नहीं है। तो देखिए सबसे पहले बैम्बू के लेकर देखिए, बैम्बू जो होता है ना, ये आपका एक ही दिन में लगभग 91 सेंटीमीटर बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर नहीं है। बैम्बू आपकी क्या है, बैम्बू का आपने पेड़ देखा होगा, लेकिन ये क्या है, एक तरीके की ग्रास है। शुगर केन भी आपकी ग्रास है, वीट भी आपकी एक ग्रास है, ठीक है ना। जो आप रोटी खाते हैं वो इसी से बनता है, वीट से। अब देखिए बनियान, बनियान क्या होता है, एक प्लांट होता है, ठीक है ना, ये ट्री होता है, बनियान यानी बरगद का पेड़। तो ये बनियान ट्री हमारा क्या है, ये है हमारा नेशनल, नेशनल प्लांट है हमारा, कौन, आपका बनियान ट्री, ठीक है। चलिए आपने इतना सब कुछ पढ़ लिया, अब आगे आते हैं, ये हो गया बनियान ट्री। चलिए अब इसको मुझे थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा। चलिए सिक्स नंबर है, which of the following the medicinal plant. देखिए मेडिसिनल प्लांट हम किसे कहते हैं, ऐसा प्लांट जो हमारे किसी ना किसी बीमारी में काम आता है, ठीक है ना। यानी कि इसको अगर हम इसका यूज़ करते हैं तो हमें वो बीमारियां नहीं होंगी। तो देखिए बेसिल यानी कि तुलसी का पौधा, मिंट यानी कि आपका क्या हो गया, जो आप, अ, पुदीना, ठीक है ना, पुदीना हो गया। बीटल यानी कि पान, ठीक है ना। अच्छा चलिए पान के बारे में बता दो। देखिए जो पान का पत्ता है ना, ये सबसे ज़्यादा कहाँ पे, किस डिस्ट्रिक्ट में होता है, तो ये होता है उत्तर प्रदेश के महोबा डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पे होता है, महोबा डिस्ट्रिक्ट में। तो महोबा डिस्ट्रिक्ट में पान की खेती की जाती है उत्तर प्रदेश में, ये आप ध्यान में देंगे। अगला है बेसिल, बेसिल यानी कि तुलसी का पौधा, इसको हम लोग घर में भी लगाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या-क्या इसका आंसर हो सकता है, तो इसका आंसर है ऑल ऑफ द एबव। अब देखिए बेसिल के बारे में बताता हूँ कि ये देखिए ये हर्बल प्लांट है। क्या है, हर्बल प्लांट। हर्बल प्लांट हम उसे कहते हैं जिसकी रूट, जिसकी स्टेम क्या होती है, ग्रीन कलर की होती हैं, और इस, इसके पौधे कैसे होते हैं, छोटे होते हैं। अब देखिए बेसिल का पौधा किस किस काम में आता है आपका, इन्फेक्शंस में, ठीक है ना, इन्फेक्शंस में काम आता है, स्टमक, ठीक है ना, स्पैसम, वॉन इन्फेक्शन अगर आपको हो जाता है, इन्फेक्शन होता है तो उसके लिए बेसिल का पौधा काम आता है, ठीक है। फिर है मिंट, तो मिंट आपका किस किस में काम आता है, calming stress, anxiety, promoting restful sleep, indigestion और गैस में भी ये काम आता है, ठीक है ना। मतलब कि अगर आप इन सब चीज़ों को लेंगे तो आपको ये सारी बीमारियां नहीं होंगी। फिर है पान का पत्ता, पान का पत्ता किस काम में आता है, ये एंटीऑक्सीडेंट होता है, ये हमारे जो बीपी होता है उसको कम करता है, ठीक है, हमारे डायबिटीज़ को भी कम करता है। साथ ही साथ वाउंड हीलिंग यानी कि अगर आपको कोई घाव हो जाता है, आपको कहीं चोट लग जाता है, तब भी ये काम में आता है। और साथ ही साथ ये आपका सबसे बड़ी खास बात इसका क्या है, देखिए मैं बताता हूँ इसको। देखिए जो पान का पत्ता है ना, ये आपका होता है एंटी कैंसर एजेंट, ठीक है ना। क्या होता है, एंटी कैंसर एजेंट, यानी कि पान का पत्ता हमें कैंसर ना हो इसके लिए भी ये हेल्पफुल होता है। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा all of the above. Seven number question पे आते हैं, are plants with weak stem that grow along the ground. देखिए ऐसे प्लांट जो ज़मीन पे, देखिए प्लांट एक होता है क्रीपर, ठीक है ना, और एक होता है क्लाइंबर, ठीक है। इन दोनों के बारे में बता दूं। देखिए क्रीपर का मतलब होता है रेंगना। ऐसे ऐसे पौधे, ऐसे प्लांट जो ज़मीन पे रेंगते रहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, क्रीपर, ठीक है ना। जैसे आपने आ, कभी खाया होगा, ठीक है ना, पंपकिन, ठीक है, जिसे कद्दू कहते हैं, उसका ये प्लांट होता है वो ज़मीन पे ऐसे फैल जाता है। लेकिन आपने लौकी खाया होगा, ठीक है ना, लौकी खाया हो गया, तो लौकी जो आप खाते हैं, लौकी का जो प्लांट होता है वो क्लाइंबर होता है। अगर आप उसको थोड़ा सा भी चढ़ने के लिए जगह दे देंगे ना तो प्लांट पे वो क्या होगा, ऊपर से चढ़ता हुआ चला जाएगा, ठीक है ना। कैसे चढ़ जाते हैं ये लोग, इनके प्लांट में होते हैं टेंड्रिल्स। क्या होते हैं, टेंड्रिल्स। तो टेंड्रिल्स क्या करते हैं, हेल्प करते हैं इनको ऊपर चढ़ने में। तो ऐसे प्लांट जो ऊपर चढ़ जाते हैं किसी के सहारे, उन्हें हम कहते हैं क्लाइंबर्स, और ऐसे प्लांट जो ज़मीन पे रेंग रेंग के फैल जाते हैं उन्हें हम कहते हैं क्रीपर्स, ठीक है। आपने खीरा खाया होगा, खीरा भी किस प्लांट, वो कैसा प्लांट है, वो क्रीपर प्लांट है, वो ज़मीन पे ऐसे रेंग के बड़ा हो जाता है, ठीक है। अब है आपका हर्ब। हर्बल प्लांट आप जानते हैं जिनकी स्टेम कैसी होती है, सॉफ्ट होती है, ग्रीन कलर की होती है, और शर्ब उसे कहते हैं ऐसे प्लांट जो आपके कैसे होते हैं, उनकी जैसे आपकी रोज़ का, रोज़ यानी कि गुलाब का पेड़ हो गया, वो किस में आएगा आपका, शर्ब में आएगा, ठीक है। तो इतनी चीज़ें मैंने बता दी। अब आपको मैंने ये बताया था कि plants weak stem grow along the ground, यानी कि ग्राउंड पे कौन से प्लांट होंगे, तो ये कौन होंगे, क्रीपर, ठीक है। चारों चीज़ें आपको समझ में आ गई। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, which of the following gives green colour to the plant. देखिए प्लांट में ग्रीन कलर किसकी वजह से आता है, तो ये होता है दोस्तों क्लोरोफिल। किसकी वजह से होता है, क्लोरोफिल। चलिए अब आगे आते हैं, rearrange the letters to find the name substance made by bees which are using soap, candle, C T C. देखिए यहाँ पे ऐसी कौन सी चीज़ है जो जो बनाई जाती है, तो ये है आपका वैक्स, ठीक है ना। देखिए अब ये वैक्स हमको कहाँ से मिलता है, मधुमक्खियों से। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए जैसे जो आपकी मधुमक्खी छत्ता लगाती है ना यहाँ पे, तो इसमें शहद इकट्ठा करती है, तो ये पूरा का पूरा इसे वैक्स की तरह बना के फिर इसमें क्या होता है, जो हनी होता है आपका इसमें स्टोर रहता है। जब इससे हनी बाहर निकाल लिया जाता है तो ये जो वाइट कलर की चीज़ बचती है इसे हम कहते हैं वैक्स। अब इस वैक्स का यूज़ हम कहाँ कहाँ पे करते हैं, देखिए सोप यानी कि साबुन बनाने में, कैंडल बनाने में, साथ ही साथ मैं बताता हूँ आपको बहुत सारे मेकअप करने वाली चीज़ें होती हैं, ठीक है ना, ब्यूटी प्रोडक्ट्स होती हैं, उनको भी इसी से बनाया जाता है। साथ ही साथ जो आप अपने जूते में पॉलिश लगाते हैं वो भी इसी वैक्स से ही बनाया जाता है, ठीक है। चलिए तो इतनी चीज़ें आपने पढ़ ली, इसका आंसर हो जाएगा वैक्स। तो इसको जब हम रीअरेंज करेंगे तो ये बनेगा डब्ल्यू ए एक्स वैक्स, और ये हमको किससे मिलता है, ये हमको मिलता है बी के जो छत्ते होते हैं उनसे मिलता है। चलिए अब टेन नंबर पे आते हैं। A bird which removes ticks from skin of many mammals like zebra is called. देखिए टिक्स, एक देखिए टिक्स क्या होता है, जैसे आप खटमल का नाम सुने होंगे तो टिक्स को हिंदी में हम कहते हैं किलनी, ठीक है ना। तो ये किलनी क्या होता है? ये एक छोटा सा कीड़ा होता है जो क्या करता है, जो जानवर होते हैं उनके खून को क्या करता है, चूसता है, सक करता है। तो इसको, ऐसा कौन सी चिड़िया है जो इसको बाहर निकाल के इसको खा लेती है? तो ये है आपकी ऑक्स पैकर। इस चिड़िया का नाम क्या है? ऑक्स पैकर, ठीक है ना। ठीक है, पढ़ने में अगर अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक करिएगा और मुझे कमेंट भी बताइए कि मैंने आपको अच्छा पढ़ाया है या नहीं, ठीक है। चलिए अब आते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पे। तो आपने इतनी चीज़ें पढ़ ली, अब आते हैं, देखिए क्वेश्चन है which is of the following of the land animal, fastest land animal. इसका मतलब कौन है? लॉयन, टाइगर, चीता, ठीक है ना। और ये क्या है? स्टैग है आपका। तो इसका आंसर है चीता। चीता जो है वो 120 किलोमीटर पर आवर, यानी कि एक घंटे में 120 किलोमीटर की रफ्तार से ये दौड़ता है, ठीक है। अब देखिए जो टाइगर है ये हमारा नेशनल एनिमल है, ठीक है, ये आप जानते होंगे। तो यहाँ पे अब देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे और बताता हूँ कि करंट का क्वेश्चन है, क्योंकि ये भी आपसे पूछा जाए। देखिए इंडिया में 1952 में 52 के बाद से चीता हमारे यहाँ पे ख़त्म हो गए थे, तो अभी आठ चीते लाए गए हैं। कहाँ से लाए गए हैं, किस कंट्री से? देखिए जो चीते होते हैं मेनली अफ्रीका कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में एक देश है नामीबिया, नामीबिया, तो यहाँ से आठ चीते लेके आए गए हैं, ठीक है। तो और ये कहाँ पे रखे गए हैं, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो मध्य प्रदेश में एक जगह है, एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है कूनो नेशनल पार्क। क्या नाम है उसका? कूनो नेशनल पार्क। तो इसी नेशनल पार्क में ये चीते रखे गए हैं, ठीक है। तो सबसे फास्टेस्ट एनिमल क्या है? चीता है आपका। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। Which of the following statement not true for regarding plants, यानी कि प्लांट के लिए कौन सी चीज़ें सही नहीं है। They take carbon dioxide during day time, बिल्कुल सही बात है, हम ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। प्लांट क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। सेकंड है they have develop nervous system, देखिए इनके पास नर्वस सिस्टम नहीं होता है। दे ग्रो एंड रिप्रोड्यूस, बिल्कुल सही बात है, ये ग्रो भी होते हैं, रिप्रोड्यूस भी करते हैं अपने जैसे प्लांट्स को। They make their own food, ये अपना फूड बनाते हैं। देखिए ऐसे प्लांट जो अपना फूड बनाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉप्स, ठीक है ना। और ऐसे प्लांट जो अपना खाना नहीं बनाते हैं, ठीक है, ऐसे लोग जो अपना खाना नहीं बनाते हैं, दूसरे के ऊपर डिपेंड रहते हैं, उन्हें कहते हैं हेट्रोट्रॉप, जैसे कि हम लोग हैं, हम अपने खाने के लिए या तो जानवरों पे निर्भर है या फिर प्लांट पे। तो जो अपना खाना खुद बनाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। चलिए थर्टी नंबर क्वेश्चन पे आते हैं।
तो इसका आंसर हो जाएगा बी। और थर्टीन पे आते हैं, the animal shown in the picture with the ability. देखिए ये क्या है, कैमलियन है। ये आपका क्या होता है, ये है आपका गिरगिट। तो गिरगिट देखिए, गिरगिट में आपको कैसे पता चलता है कि ये अपनी जो कलर है उसको देखिए, गिरगिट का जो स्किन होता है ना, इसके बॉडी के अंदर तक हमें दिखता रहता है, ठीक है ना। बहुत छोटे छोटे छेद होते हैं तो उसके बॉडी के अंदर हमको दिखता रहता है। और ये जिस जगह पे जाता है उस जगह का ये क्या करता है, अपने बॉडी का रंग चेंज कर लेता है। अब देखिए जो गिरगिट होता है, गिरगिट को जो जीभ होती है वो यहाँ इसकी जीभ जितनी इसकी बॉडी है उसकी दोगुनी होती है, लगभग इतनी बड़ी इसकी जीभ होगी। अगर ये अपनी जीभ निकालेगा तो इतनी बड़ी होगी, ठीक है, मतलब कि इससे भी बड़ी, ठीक है, इसके बॉडी से भी बड़ी। इनकी जो जीभ होती है वो फोल्डेड करके अंदर रहती है। अब यहाँ पे होता क्या है कि इनकी जो जीभ होती है उसमें इस तरीके के आगे बना होता है, जैसे ये किसी कीड़े को पकड़ते हैं तो यहाँ पे कीड़े को पकड़ लेंगे इस तरीके से और उसको अंदर खींच लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, change the colour of its skin to blend the surrounding, यानी कि जैसे इसके पास आसपास का आ, माहौल रहता है, यानी कि जैसा कलर रहता है वैसे ही इसको क्या करता है, चेंज कर लेता है। चलिए अब आते हैं फोर्टीन नंबर पे। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा, which of the following animal does not bite और च्यू इट्स फूड। क्वेश्चन का मतलब ये है कि ऐसा कौन सा जानवर है जो अपने खाने को चबाता नहीं है, सीधे सीधे क्या करता है, उसको निगल लेता है, क्योंकि उसके पास दांत होते नहीं है। तो देखिए दांत घोड़े के पास भी होते हैं, काऊ के पास भी होते हैं, हाथी के पास भी होते हैं। तो दांत किसके पास नहीं होते, ये है आपका मेढक, ठीक है, फ्रॉग। फ्रॉग क्या करता है, किसी भी चीज़ को क्या करता है, निगल लेता है। इसको ना तो वो बाइट करता है, ना तो काटता है, ना च्यू करता है, सीधे सीधे खा लेता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने पढ़ लिया। अब हम आते हैं आगे फिफ्टीन नंबर पे। चलिए दोस्तों हमारा फिफ्टीन नंबर जो क्वेश्चन है, एक मिनट। तो दोस्तों हम आ गए थे अपने क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, ये थोड़ा सा फ़ोन है तो फ़ोन में रिकॉर्ड करने में थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। चलिए फिफ्टीन नंबर पे आते हैं। फिफ्टीन नंबर हमारा क्या कह रहा है, देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, cloning is the process by which one create the exact duplicate of the living creature, which was the name of the first clone sheep. Question ये है कि जैसे कोई जानवर है उसको हमने हूबहू लेबोरेटरी में उसके जैसा ही क्लोनिंग करके दूसरा जानवर सेम टू सेम बना दिया जाता है, ठीक है ना। तो उस जानवर को सबसे पहले किसका क्लोनिंग की गई थी, तो ये एक शिप यानी भेड़ की की गई थी। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा है कि सबसे पहले क्लोनिंग फिश कौन सी थी, शिप कौन सी थी, तो ये है आपका, उसका नाम था डॉली। क्या नाम था? डॉली। अब देखिए क्वेश्चन ये है यहाँ पे sixty number, that grown on slope of hills, यानी कि जो माउंटेन होते हैं वो इस तरीके से ढलान पे होते हैं, तो इनके ऊपर कौन सी खेती की जाती है, तो ये खेती की जाती है आपकी कॉफ़ी और टी की। देखिए कॉफ़ी सबसे ज़्यादा हमारे इंडिया में किस स्टेट में होता है, कर्नाटका में होता है, ठीक है ना, कर्नाटका में होता है। अब देखिए कर्नाटका में हमारे इंडिया में दो तरीके की कॉफ़ी पाई जाती है, एक पाई जाती है अरेबिका, ठीक है, और एक पाई जाती है रोबस्टा, ठीक है। तो रोबस्टा कॉफ़ी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और अरेबिका कॉफ़ी थोड़ी सी कम स्ट्रॉन्ग होती है। तो ये जो कॉफ़ी होता है वो सबसे ज़्यादा कर्नाटक में होता है। कर्नाटक में एक पहाड़ी है, देखिए एक कुर्ग ज़िला है, चिकमंगलूर है वहाँ पे, और साथ ही साथ बाबा बुदन की पहाड़ी है, तो वहाँ पे भी क्या की जाती है, कॉफ़ी की खेती की जाती है, ठीक है। और टी यानी कि जो चाय होता है, चाय सबसे ज़्यादा असम में प्रोड्यूस होता है, लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाए कि किस शहर में सबसे ज़्यादा टी प्रोड्यूस होता है, तो वो है दार्जिलिंग, और दार्जिलिंग आपका कहाँ पे पड़ता है, वेस्ट बंगाल में। चलिए इतनी चीज़ें आपने पढ़ ली। अब आते हैं सेवनटीन नंबर पे, which these is the carnivorous plant. तो कार्निवोरस प्लांट कौन सा है, ऐसे प्लांट जो दूसरे कीड़ों को खा लेते हैं, दूसरे जानवरों को खा लेते हैं, उन्हें हम कहते हैं कार्निवोरस प्लांट। तो ये ऐसा करते क्यों हैं, ये ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जहाँ पे ये पौधे ग्रो होते हैं वहाँ पे नाइट्रोजन की बहुत ही कमी रहती है, और इसी नाइट्रोजन को फुल फुलफिल करने के लिए वो क्या करते हैं, दूसरे जानवरों को खाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सनड्यू। तो सनड्यू जो है वो क्या है, कार्निवोरस प्लांट है, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, select odd one of the given group. तो इसमें सबसे अलग कौन है, डक, पेलिकन, पीकॉक या स्वान। तो ये है आपका कौन, पीकॉक, ठीक, क्योंकि पीकॉक जो है ये वाटर बर्ड नहीं है, बाकी डक, पेलिकन और स्वान ये वाटर बर्ड्स हैं, यानी कि ये पानी में भी ज़्यादातर रहते हैं, ठीक है। पानी के आसपास इनका घर होता है, पानी के आसपास ये सभी लोग रहते हैं, लेकिन पीकॉक जो है वो पानी के आसपास नहीं रहता, तो इसका आंसर हो जाएगा पीकॉक। नाइनटीन नंबर है, which of the following plants have sense of touch. ऐसा कौन सा जानवर है जिसको हम छूते ही वो क्या करता है, उसके सेंस होने लगता है और वो अपने आप को बंद कर लेता है। तो इसका आंसर है मिमोसा, ठीक है ना। इसको हम छुई मुई का पौधा भी कहते हैं, ठीक है ना। जैसे ही आप इसको छुएंगे तो इसकी जो लीव्स हैं वो सिकुड़ जाती हैं। चलिए अब आते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पे, which of the following plant does not found in a baby plant. तो ऐसा कौन सा देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर बहुत ही छोटा प्लांट है, मान लीजिए इतना छोटा प्लांट है इस तरीके का, ठीक है, तो इसमें कौन सी चीज़ें नहीं पाई जाएंगी। देखिए प्लांट होगा तो उसमें आपकी रूट पाई जाएंगी, लीफ तो पक्का पाई जाएंगी और स्टेम भी। क्या नहीं पाया जाता है? फ्लावर, क्योंकि जब प्लांट बड़ा होता है तभी वो फ्लावर खिलना शुरू होता है, ठीक है, तो छोटे प्लांट्स में फ्लावर आपके नहीं पाए जाते। चलिए अब इतने तो हमने पढ़ लिया ट्वेंटी क्वेश्चन। अब हम आएंगे अचीवर सेक्शन पे, हॉट्स पे। देखिए rearrange the letter to find the name of the largest herb plant. Question ये है कि हमें पहले इसको ठीक करना है और उसके बाद हमें ये बताना है कि इसमें कौन सा हर्बल प्लांट है जो सबसे बड़ा है। तो देखिए इससे बनेगा wheat, W H E A T wheat, और इस सेकंड पे बनेगा आपका क्या, rose, R O S E rose. ये आपका बनेगा banana, B A N A N A banana, और ये आपका बनेगा बेसिल, ठीक है ना। तो क्वेश्चन ये है आपका, इसमें पूछा गया कौन सा हर्ब प्लांट है, तो रोज़ आपका हर्ब प्लांट नहीं होता है, ठीक है ना। तो हर्बल प्लांट बचे आपके ये तीन। तो बनाना का जो प्लांट होता है वो बहुत ही बड़ा होता है, ठीक है ना। अच्छा, प्लांट जो बनाना है उसको हर्बल प्लांट पे क्यों लिया गया है, क्योंकि देखिए इसकी जो स्टेम होती है वो ग्रीन कलर की होती है, ठीक है, और बनाने के पेड़ में लकड़ी नहीं पाई जाएगी, वुड नहीं पाई जाती है, ठीक है। चलिए तो आपने पढ़ लिया, इसका आंसर हो जाएगा बनाना। अब हम आते हैं अपने अगले फोटो पे। तो हमारा अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे इसको पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में हमें क्या करना है कि which of match the follow match the columns and select the correct option. तो पहला हम पढ़ते हैं, पहला है an extinct flightless bird lived on the island of Mauritius. तो मॉरिशियस एक आइलैंड है, ठीक है ना। पहले ये यहाँ पे ये बर्ड रहता था, लेकिन अब ये ये चिड़िया अब नहीं पाई जाती। तो इसका क्या नाम है, इसका नाम है डोडो। क्या नाम है, डोडो। फिर है मैमल दैट एक्सलेक्ट, यानी कि ऐसा देखिए मैमल्स जो होते हैं ना ये बच्चे पैदा करते हैं, ये अंडे नहीं देते, लेकिन ऐसा एक एनिमल है जो क्या करता है, अंडे देता है। मैमरी मैमरी ग्लैंड मतलब कि ऐसे जानवर जो दूध पिलाते हैं अपने बच्चों को, ठीक है ना, उनके पास मैमल्स मैमरी ग्लैंड्स होती हैं, ठीक है। तो ऐसा कौन सा जानवर जानवर है जो मैमल्स हैं उसके पास, लेकिन वो क्या करता है, अंडे देता है, तो यह है प्लेटिपस, ठीक है ना। इसका पूरा नाम है ब्लैक बिट्स प्लेटिपस, ठीक है। चलिए और एक और है उसका नाम है एक्डीनिया, ठीक है ना। एक्डीनिया और प्लेटिपस दो ऐसे होते हैं जो अंडे देते हैं। चलिए तो ये हो गया सेकंड का टू। फिर है an extinct elephant like creature. देखिए ये होगा मैमथ। आपने एक मूवी देखी होगी आइस एज, तो आइस एज में जो हाथी रहता है वो क्या रहता है, मैमथ रहता है, ठीक है। चलिए एंड एक्सटिंक्ट रेप्टाइल, रेप्टाइल क्या होते हैं, ऐसे जानवर जो रेंग के चलते हैं, तो ये है आपका डायनासोर। ये पैंसठ लाख साल पहले ही इस धरती से खत्म हो चुके हैं। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा सही है, तो पहला है three two three two one, तो थ्री टू वन फोर, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अभी ये हमने कर लिया, आगे आते हैं।
क्वेश्चन नंबर 23, तो क्वेश्चन नंबर 23 आपका select the incorrect statement regarding to the bird shown in the picture. तो देखिए ये जो बर्ड है, इस बर्ड का नाम क्या है सबसे पहले जानना तो यही ज़रूरी है। तो इसका नाम है डेमोसिली क्रेन। क्या नाम है? डेमोसिली क्रेन, डेमोसिली क्रेन, ठीक है ना। तो ये जो डेमोसिली क्रेन है इसके बारे में क्या ऐसी बात लिखी गई है जो यहाँ पे इनकरेक्ट है? इट्स वेट्स इन विंटर, ठीक है, ये बिल्कुल सही बात है। इट्स वेट्स इन वाटर, ठीक है ना, ये वाटर के आसपास ही रहता है, बिल्कुल सही बात है। It flies warmer areas in winter, तो क्या ये, अ, जब वार्मर एरिया, जब ठंडी पड़ती है तो ये गर्म जगहों पे चले जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो देखिए जाएंगे कैसे, पैदल तो जाएंगे नहीं, ये उड़ के जाएंगे। तो इट इज़ फ्लाइटलेस बर्ड, तो ये ऑप्शन आपका गलत है, यानी कि क्या है, ये फ्लाइटलेस बर्ड है, यानी कि ये चिड़िया उड़ नहीं सकती। अब है it spears fish its beak, देखिए जी इसके चोंच होती है ना, ये इनकी चोंच यानी कि जो बीक होती है वो स्पेयर की तरह काम करती है, औजार की तरह काम करती है और बहुत ही शार्प होती है, ठीक है ना। ये मछलियों को पकड़ के खाते हैं, तो इसका आन-, ये भी सही बात है। तो इसमें क्वेश्चन ये पूछा था कि इसमें कौन सा इनकरेक्ट है, तो इनकरेक्ट है इट इज़ फ्लाइटलेस बर्ड, ये फ्लाइटलेस बर्ड नहीं है, ये चिड़िया उड़ सकती है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, दो क्वेश्चन और बचे हैं, क्वेश्चन नंबर 24। तो हमारा है question number 24, which of the following plants which grow well in soil which is poor in nitrogen. मैंने आपको अभी बताया था कि जो सनड्यू का प्लांट होता है, कार्निवोरस प्लांट, वहाँ पे नाइट्रोजन की कमी होती है और यही क्वेश्चन आपसे आगे पूछा गया है कि किस में नाइट्रोजन की कमी होती है और वहाँ पे ये कौन से पौधे हैं जो वहाँ पे होते हैं। तो पहला है आपका Venus fly trap, pitcher plant, ठीक है ना। फिर आपका होता है ब्लैडर वुड। देखिए ब्लैडर, ब्लैडर वोट का जो दूसरा नाम है ना, वो उसका नाम है यूट्रिक्लोरिया, ठीक है ना, यूट्रिक्यूलेरिया, ठीक है ना। तो यूट्रिक्लोरिया होता है, ये कार्निवोरस प्लांट है और ये जो वेट जगहें होती हैं यानी कि दलदल होती है, ठीक है ना, वहाँ पे ये मिलते हैं आपको, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 1, 2 और 4, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब देखिए बम्बू आपका क्या है, ग्रास में आता है। तो दोस्त ये हो गया वीडियो और अभी हम एक क्वेश्चन और बचा हुआ है आगे पढ़ेंगे। आइए यहाँ पे है आपका क्वेश्चन नंबर 25। तो क्वेश्चन नंबर 25 क्या है, carmine is one of the most widely use to red flood red food colouring, it is added to yogurts, ice cream, fruit pies, cupcakes, donut E T C, it is obtained from. देखिए ये क्वेश्चन है कि जैसे आप जब डोनट खाते हैं या केक खाते हैं तो आप देखते हैं कि उस पर एक रेड कलर का एक इस तरीके से रखा होता है, ठीक है ना। आप इसको आराम से खाते हैं, आपको अच्छा भी लगता है, ये थोड़ा जेली टाइप का होता है। तो क्वेश्चन ये पूछा है कि ये जो बनता कैसे है, तो ये एक कीड़े से बनता है, एन इंसेक्ट कॉल कोनिनियल, ठीक है ना। तो क्या होता है कि इस कीड़े, ये कीड़ा रेड कलर का होता है, इसको क्या कर, किया जाता है, पानी में उबाल के फिर इसको सुखा के फिर इसको पीसा जाता है और जो पाउडर बनता है फिर उसी पाउडर से ये चीज़ बनाई जाती है, ठीक है ना। तो ये जो कार्माइन है आप इसको खाते हैं, ठीक है। तो ये कीड़ा होता है, इस कीड़े से पीस के ये चीज़ें बनाई जाती है। वैसे हमारे लिए नुकसानदायक नहीं है, लेकिन ये इसी चीज़ से ही बनाई जाती है, ठीक है। तो दोस्त ये हो गया वीडियो, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड फाइनली वीडियो देखने thanks for watching Sudhir tutorial. और साथ ही साथ आप फीडबैक भी बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा या ना नहीं लगा।